होगा वो चूसेगा। यदि चूसेगा तो दूध मिलेगा। अगर नहीं चूस रहा है इसका मतलब ये मृत बच्चा है।
नमस्कार दोस्तों, मैं रंजीत कुमार खास तौर से बताने के लिए चाहेंगे, मेरे साथ स्त्री रोग विशेषज्ञ सारिका रॉय मौजूद है। अब जो महिलाओं में है कैंस, आज World Cancer Day है, जो कैंसर है जो लगातार महिलाओं में फैलती जा रही है, पहले से अपेक्षा अब बहुत ज़्यादा हो रही है। इसके लेकर क्या आपकी तरफ से क्या निर्देश हैं, कैसे एहतियात बरता जाए, कैसे इससे बचा जाए?
देखिए, बहुत दुर्भाग्य की बात है कि सब कैंसरों में से सबसे सरल तरीके से पकड़ाने वाला कैंसर सर्वाइकल कैंसर ही है, क्योंकि सर्विक्स जो है वो शरीर के बाहर है। बाकी शरीर के बाहर मतलब it's in area where you can see, हम लोग एक डॉक्टर देख सकता है उसको। तो इसीलिए अगर सर्वाइकल कैंसर से कोई पेशेंट पीड़ित है और वो सही समय पे उसका कैंसर नहीं पकड़ाए और वो हंड्रेड परसेंट कैंसर मुक्त नहीं हो, इसका मतलब कि she has been careless about her health. ये बहुत दुर्भाग्य की बात है कि कुछ लाखों की जो गाड़ियाँ होती हैं उसको सर्विसिंग करने के लिए हम लोग एकदम तैनात रहते हैं कि इतना दिन हो गया मेरे गाड़ी का सर्विसिंग होना चाहिए, धुलना चाहिए, साफ होना चाहिए, इंजन ठीक होना चाहिए। We are so conscious about something that can be bought with money. आप पैसे से फिर दोबारा खरीद सकते हैं, परंतु एक शरीर ऐसी जो अमूल्य चीज़ है, अनमोल चीज़ है, उसका कोई कीमत ही नहीं है और आपको उसको, उसको दोबारा आप खरीद नहीं सकते हैं। उसके ऊपर ध्यान लोगों का नहीं उतना जाता है। हम लोग अपने शरीर को हर तीन साल पे after the age of thirty thirty five definitely डॉक्टरों के गैरेज गैरेज में, मतलब हॉस्पिटल में डालना चाहिए और अपना पूरा हेड टू टो चेकअप कराना चाहिए, कहाँ पे कौन त्रुटियाँ हो रही हैं, बीपी, शुगर, एक अल्ट्रा बेसिक अल्ट्रासाउंड, कहीं किडनी में तो पत्थर नहीं है, गॉल ब्लैडर में पत्थर तो नहीं है, सर्वाइकल स्मीयर, ब्रेस्ट एग्जामिनेशन, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिससे हम लोग बच सकते हैं। देखिए, अमर कोई नहीं हो है। अपना खान पीन, अपना रहन सहन, अपने थॉट्स, विचार और अपने आप को आ, हर फ्रीक्वेंट इंटरवल्स पे अगर चेकअप करवाएँगे तो बहुत सारी बीमारियाँ, स्पेशली सर्वाइकल कैंसर से आदमी अगर बच नहीं सकता है तो कम से कम उसको अर्ली पिकअप कर सकता है और रोग मुक्त हो सकता है।
ये कितने दिनों में आप आप कह रहे हैं कि तीन साल में कैसे का इसका चेकअप कहाँ उपलब्ध है, कैसे इसको पता चल चलेगा?
ये एक पैप स्मीयर करके टेस्ट होता है। सबसे पहले तो विजुअल, आंख से जब एक डॉक्टर देखता है वो बता देता है कि आपका सर्विक्स हेल्दी है कि नहीं हेल्दी है, इसमें कैंसर हो सकता है, संभावना है कि नहीं है। और उसके बाद दूसरा है पैप स्मीयर, फिर एक कॉल्पोस्कोपी, मतलब वेरी वेरी चीप, बहुत ही सस्ते, आंख से देखना तो doesn't cost you anything, it's absolutely free of cost. बस जो डॉक्टर का कंसल्टेशन फीस है उतना ही आपको लगता है। पैप स्मीयर भी it's a very cheap test, तो ये हर तीन साल में कराना चाहिए पेशेंट को।
हर एक तीन साल में कितना एज से?
थर्टी थर्टी फाइव के बाद से।
ये पटना में भी आपके पास भी अवेलेबल है।
सब जगह, सबसे मतलब कि जो बेसिक डॉक्टर है, आपको इसके लिए कोई हाई फाई एकदम I must go to some नामी डॉक्टर, ऐसा बिल्कुल नहीं। बहुत ही बेसिक डॉक्टर भी इसका, यस, अगर वो बेसिक डॉक्टर आपको डरा रहा है और बोल रहा है कि नहीं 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 आपके बच्चेदानी में कैंसर पकड़, क्योंकि ये बहुत होता है गाँव देहात में, बच्चेदानी तुरंत निकाल दीजिए, तो उसके लिए अगर आपको कंफर्मेशन करना है, एक सेकंड ओपिनियन लेना है, उसके लिए आप फिर कोई मतलब इस्टेब्लिश डॉक्टर जिसको अपने प्रैक्टिस के द्वारा और लोगों के विश्वास से वो कोई मुकाम पे जो पहुँचा हो, उससे ये डेफिनेटली क्रॉस चेक करा लेना चाहिए।
बदलता मौसम है, इसमें गर्भवती महिलाओं के लिए क्या सजेशन दीजिए, कैसे डाइट लें, कैसे लोग अपने आप को जो जो बच्चे हैं पेट में सुरक्षित कैसे सुरक्षित रख रख पाएँगे?
मैं अपने हर गर्भवती महिला को ये सलाह देती हूँ कि बस नौ महीने का एक समझो कि तुम्हारा तपस्या है जो आजीवन तुमको एक बहुत सुंदर अनमोल रतन देगा। I don't know how people view children. बच्चे, लोगों को लगता है ये मेरी संपत्ति है, ये मेरा अधिकार है। ये मेरा मानना है कि एक औलाद जो होती है डेफिनेटली दो लोगों के मिलने से ही होती है। It doesn't happen from trees and plants. So therefore ये शादी का एक रिश्ता बनाया गया है जिससे उपज होता है एक प्राणी जो आपके परिवार के लिए तो डेफिनेटली, बट एक समाज का एक हिस्सा बनने वाला है। तो हम हम बहुत ज़्यादा गर्भ संस्कार में विश्वास करते हैं। तो ये वाले संस्कार उस जीव को, उस जीव को कभी भी नहीं समझना चाहिए कि ये मेरा मेरा है, ओके, ये हमारा है, मतलब एक समाज का एक हिस्सा है, सामाजिक बनाना चाहिए बच्चे को। और सो इस नौ महीने के अंदर बच्चे का जो परवरिश है वो तो डेफिनेटली हम उस पर बहुत स्ट्रेस करते ही हैं। आपका बेसिक क्वेश्चन से हम हट गए कि महिलाओं को इस बदलते हुए मौसम में क्या बरकना चाहिए। इस नौ महीने में हम हर मरीज़ को बोलते हैं हर मौसम से वो गुजरेगी, क्योंकि नौ महीने से लॉन्ग स्पैन, ठंड से गर्मी और गर्मी से ठंड। तो ये जब बदलता है, जब आप ठंड, केवल ठंड में हैं तो इट इज़ वेरी ईजी, आप हमेशा अपने आप को ढक के और कवर्ड रखिएगा। एकदम गर्मी है तो आप अपने आप को उस तरह के सिचुएशन में रखिएगा। पर ये जब बदलता है मौसम, सुबह में लगे कि बहुत गर्मी है, आप कपड़ा थोड़ा सा लाइट पहनिएगा और शाम होते होते अब आप काम के अंदर ही हैं, सडनली ठंड आ जाएगी and you will not be well equipped. तो अपने आप को हमेशा इक्विप्ड, अभी भी आने वाले एक महीना तक भी अपने आप को इक्विप्ड हमेशा रखिएगा कि यदि अगर घंटा दो घंटा के अंदर भी अगर मौसम बदलेगा, आप अपने आप को वार्म रख सकें।
अगर लगातार कहा जाता है कि जो ऐसे में जो महिलाएँ पैनिक लास्ट एज, एज में माने नौ महीना पूरा पूरा करने वाली होती है, उस समय उनका जो तकलीफ़ है, चेहरा पर झुर्री या जो बच्चे का है, बच्चे का घूमना टहलना दिक्कत हो जाती है क्योंकि ठंड में दिक्कत परेशानियाँ होने लगती।
मेरा अगेन एक ये मानना है कि आपका शरीर 90% आपके ब्रेन से कंट्रोल होता है।
तो आप अपने आप को मेंटली स्ट्रांग आपको खुद स्वयं अपने आप को रखना है। मैं ये नहीं कर सकती हूँ is the first reason क्यों आ, लोग आधा लोग कुछ चीज़ें नहीं करता है। वो नहीं कर सकता है ये डिसाइड करने वाले आप कौन हैं? आप ट्राई ही नहीं किए हैं। तो सबसे पहले कि हम नहीं चल फिर सकते हैं क्योंकि ठंड है, ऐसा बिल्कुल कोई बात नहीं है। अपना सॉक्स पहनिए, टोपी पहनिए, ग्लव्स पहनिए और अपने आप को वार्म रखिए और आप चल और आप डेफिनेटली एक्सरसाइज कीजिए, चलिए, योगा कीजिए, अपने आप को जितना हेल्दी हो, हो सकता है उतना आपको रखना है।
कौन कौन से डाइट लेने की आवश्यकता है?
Uh, हम मीठा अवॉइड करवाते हैं प्रेगनेंसी के दौरान। ठंड में तो जैसे कि अमरूद हुआ और जो भी चीज़ आपको ठंड पहुंचाती है, फ्रिज का पानी हुआ, पेप्सी हुआ, ये सब आइसक्रीम हुआ, ये सब चीज़ों से अवॉइड कीजिए because खांसी होगी, आपको दिक्कत होगा तो आपको एंटीबायोटिक देना होगा। And unnecessarily why should I give a patient any kind of antibiotic और एनी काइंड ऑफ मेडिसिन जो बच्चे को लॉन्ग रन में कोई भी तरह का नुकसान पहुँचा सकता है।
लगातार कहा जाता है कि जो जो बच्चे होते हैं, छोटे छोटे बच्चे जन्म लेने के बाद भी जो महिलाएँ हैं जो काफ़ी अपने आप को अपसेट में होते हैं, बच्चों को जो समय पर जो दूध है, माँ का दूध कैसे?
आप बहुत ही अच्छा पॉइंट टच किए। मेरा अगेन एक और बहुत फेवरेट पॉइंट है, मतलब पोस्ट नेटल वार्ड में, मतलब डिलीवरी के बाद जब भी आप राउंड लगाइए ना तो मरीज को एक ही क्वेश्चन होता कि मैडम हम बाहर से दूध पिला सकते हैं, माँ का दूध नहीं हो रहा है। ये I don't know क्यों क्यों हम ये बात लोगों के दिमाग के अंदर फोड़ के डाल नहीं पा रहे हैं कि माँ को दूध नहीं होगा। माँ को दूध होने के लिए आपको एक रिफ्लेक्स देना होगा, ठीक है। वो रिफ्लेक्स है सकिंग रिफ्लेक्स। अब ये ये सकिंग रिफ्लेक्स ही ये एक you know एक चुनौती हो जाती है। घर की महिलाएँ स्पेशली बुजुर्ग औरतें इतना अच्छा सलाह देती हैं, हम क्या बताएं। वो बोलती हैं कि अरे अरे बच्चा अभी दूध नहीं हो रहा है, बाहर से दूध पिला दो, बच्चा भूखा है, बीमार पड़ जाएगा, बाप रे मेरा बेचारा बच्चा। आप बच्चे को बेचारा बनाती हैं उसको बेचारा बोल बोल के, ठीक है। बच्चा सक्षम है, वो उसको खींचने की ताकत कुदरत ने दी है। आप कुदरत को ही चुनौती दे देती हैं। कुदरत इतना बेवकूफ़ नहीं है कि आपको एक जिंदा बच्चा दे देगा और छाती में दूध नहीं देगा। कहाँ थे डब्बे के दूध और गाय गाय कभी आपके पास आती है दूध मांगने के लिए कि मेरे को बछड़ा हुआ एक बेटा, चलो थोड़ा सा आपको दो चार दिन के लिए दूध दे दीजिए। तो nature, that is nature, we are a part of that nature. कुदरत दूध देगा, आप देने ही नहीं देते। बच्चे को बाहर से दूध पिलाइएगा, उसका पेट भर जाएगा, उसको चाहत ही नहीं होगी कि वो सक करे, और जब तक वो सक नहीं करेगा वो रिफ्लेक्स नहीं सेट इन होगा और दूध माँ को नहीं होगा। तो अगर जिस दिन आप डब्बा खोल के बच्चे को दूध पिलाती हैं तो मेंटली डिसाइड कीजिए कि I have decided कि मुझे दूध नहीं चाहिए, मैं आजीवन उसको जब डब्बे के दूध से ही पिलाऊंगा। आप कुदरत को इल्जाम नहीं दीजिए इसके लिए।
कुदरत को इल्जाम नहीं, नहीं दे सकते महिलाएं।
Definitely not. Hardly any patient is of lactation failure, hardly. Majority of the mothers lactate. देखिए कुदरत ने शरीर को ऐसा बनाया है क्योंकि पहले ज़माने में जब एक बच्चा, सौ औरतें जब बच्चा पैदा करती थी उसमें से बीस से भी ज़्यादा औरतों के बच्चे मरे हुए पैदा होते थे। तो ये शरीर को कैसे पता चलेगा कि जो मैं बच्चा जन्म दी हूँ वो ज़िंदा है कि मरा हुआ? इसलिए कुदरत ने दूध को का let down ही बोला है कि भैया अगर ज़िंदा होगा वो चूसेगा, यदि चूसेगा तो दूध मिलेगा, अगर नहीं चूस रहा है इसका मतलब ये मृत बच्चा है। तो इसको दूध अगर मैं दे दूँगा, एक मरा हुआ बच्चा पैदा की और मैं दूध इसको दे रहा हूँ, तो दूध इतना ज़्यादा हो जाता है क्योंकि वो निकल नहीं रहा है, वे वो तकलीफ देता है माँ को, एब्सेस बनाता है, घाव हो जाता है। इसलिए नेचर is extremely beautiful और हम लोग उसको स्पॉइल कर रहे हैं अपना बेकार का बुद्धि उसमें डाल के।
बिहार के सबसे सुप्रसिद्ध कहा जाए डॉक्टर में आप महिला रोग विशेषज्ञ हैं। क्या नए सिरे से ये मौसम बदल रहा है, क्या कुछ खास डाइट के लिए महिलाओं के लिए प्रेरित करेंगे, कुछ खास लास्ट क्वेश्चन?
यस, जो शरीर को गर्मी दे, ताकत दे, उस वजह से आप भिंगो के रात को अपना ड्राई फ्रूट्स रखिए, उसको सुबह आप गर्म दूध में ले लीजिए या आप किसी भी चीज़ में उसको मिक्स करके ऐसे ही भी आप ड्राई फ्रूट्स ज़रूर लीजिए। इसमें से किशमिश अवॉइड कीजिएगा। प्रेगनेंसी के दौरान you must put your sugars to the lowest form possible. उसके बाद जो भी चीज़ें आप लेते जैसे पेप्सी, कोई भी कोल्ड चीज़ें नहीं लीजिए। पानी भी जो आप लेते हैं, हम तो यही सजेस्ट करेंगे थर्मस में उबलता हुआ पानी रखिए और जब भी आपको पानी लेना है ग्लास में जो नॉर्मल पानी है वो पानी डाल के थोड़ा सा वो थर्मस से उबलता हुआ पानी डालिए ताकि पानी आपका सुसुम हो और उस पानी का प्रयोग करें तो that will naturally keep your body warm.
बहुत बहुत शुक्रिया। साफ तौर से कहना है कि जो भी जो महिला है अपने आप को एहतियात बरतने के।